So, uh, very good evening and a very, very warm welcome to all the beautiful aspirants. Hi, this is Shubham and I welcome you once again on the platform of LawEx by Smartkeeda. आप सभी खूबसूरत लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है हमारे सेशन में, जहां पे हम रोजाना CLAT 2025 को टारगेट करते हुए Current Affairs के दो इंपॉर्टेंट और बेहतरीन न्यूज को डिस्कस करते हैं। तो आज की तारीख है 23 September. हमेशा की तरह बढ़ते हैं आज की पहली न्यूज की तरफ। The very first news, India US के बीच में बायलैटरल टाइज कैसे है, क्या हम ट्रेड कर रहे हैं, कितना ट्रेड कर रहे हैं एंड कौन से वो एरियाज है जहां पे हम कोलैबोरेट कर रहे हैं। ठीक है, अभी ये न्यूज इसलिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ये तीन दिनों के विजिट में गए है ना, जहां पे वो क्वाड के समिट को भी अटेंड करेंगे एंड साथ ही साथ यूएस के प्रेसिडेंट से मुलाकात भी करेंगे, है ना। तो as the prime minister of India is on his three day visit to America to meet the US president and participate in the sixth edition of Quad Summit. What is Quad? Quad is Quadrilateral Security Dialogue, है ना? There is the need to analyze the transformation in the India-US tie over the years, है ना? Over the years, India and US के बीच में कैसे रिलेशनशिप रहे हैं, है ना? कौन से वो एरियाज है जहां पे हम लोग कोलैबोरेट करके काम कर रहे हैं, कितना ट्रेड कर रहे हैं, कौन से सेक्टर्स में काम कर रहे हैं, इन सभी बातों को आज हम डिस्कस करेंगे। सो न्यूज का बैकग्राउंड क्या है? तो US India ties have gone through years of ups and downs over the last 50 years, तो 70 years, 75 years. तो पिछले 75 सालों से, है ना, लगातार इंडिया एंड यूएसए के बीच में डिप्लोमेटिक टाइज आपको देखने को मिलेंगी। कभी उतार चढ़ाव आए हैं, है ना, ये भी आपको बात याद रखनी। For example, the US imposed sanction on India after its it conducted two nuclear tests in 1974, 1998, and then the normalization of relations, which culminated in the India-US nuclear deal in 2008, है ना। तो आप देखोगे यूएस ने इंडिया के ऊपर दो सैंक्शंस भी लगाए थे जब हमने अपना न्यूक्लियर टेस्ट कंडक्ट किया था, ठीक है, और इसके बाद जो रिलेशनशिप है वो नॉर्मलाइज भी हो गए जब हमने इंडिया और यूएस ने न्यूक्लियर डील को साइन किया 2008। The US is India's largest trading partner with a bilateral trade in goods and services crossing 198 billion in 2022. अब तो हालांकि चाइना ने ओवरटेक कर दिया है यूएस को, है ना, बट सेकंड नंबर पे आपको यूएस देखने को मिलेगा जिसके साथ हम ट्रेड कर रहे हैं। ट्रेड का मतलब क्या हो रहा है, हम भी सामान बेच रहे हैं, वो भी सामान बेच रहे हैं, यानी कि हम इंपोर्ट कर रहे हैं, साथ ही साथ एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। ट्रांसफॉर्मेशन इन रिलेशंस की अगर मैं बात करूं तो the first transformation was रफली between 2001 when George W Bush came to power and the end of Donald J Trump presidency, है ना। 2001 में आप देखो जो ट्रांसफॉर्मेशन की शुरुआत है 2001 में होती है। In this phase the US has been accommodating to India's key national interest while still acknowledging unresolved concern. The second transformation was during the tenure of 46th president of US Joe Biden, है ना। तो समय समय पे यहाँ पे ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिला है इंडिया एंड यूएस के डिप्लोमेटिक रिलेशंस में।
द मोदी बाइडेन एरा, है ना, यहाँ पे तो हमारे देश के प्रधानमंत्री मोदी और यहाँ पे प्रेसिडेंट कौन, Joe Biden. So this era emphasized upon mutual interest and strategic alignment, particularly in response to China growing influence. तो भैया चाइना को काउंटर बैलेंस करने के लिए भी इंडिया एंड यूएस जो है वो कोलैबोरेट कर रहे हैं। In 2023, National Security Advisor on both sides inaugurated the India-US initiative on critical and emerging technology. साथ ही साथ आप देखोगे एनएसए की मीटिंग हुई थी, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स की मीटिंग हुई थी, जहां पे इंडिया की तरफ से अजीत डोभाल साहब जो है वो पार्टिसिपेट कर रहे थे, है ना। तो यहाँ पे इंडिया यूएस इनिशिएटिव जो है वो लॉन्च किया गया था किसके ऊपर, तो क्रिटिकल टेक्नोलॉजीज के ऊपर, जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया। The establishment of the strategic trade dialogue and ongoing defense exercises highlight the commitment to sustaining the momentum in the relationship. तो आप देखोगे ट्रेड डायलॉग्स भी हम कंडक्ट कर रहे हैं, दोनों देश आपस में कुछ डिफेंस एक्सरसाइजेस भी कंडक्ट करते हैं, तो इससे पता चलता है कि हम काफी सारे एरियाज में जो है वो कोलैबोरेट कर रहे हैं। Five two plus two meeting with respective defence and foreign ministers have taken place, मतलब टू प्लस टू मीटिंग कंडक्ट हुआ है पांच, है ना, जहां पे फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर्स की भी मीटिंग हुई है, डिफेंस अफेयर्स मिनिस्टर्स की भी मीटिंग हुई है। Have taken place on the supply of C one thirty J, C seventeen, P eighty one, Apache, Chinooks and M H six zero R helicopters are changing capability for the Indian military. तो इंडियन मिलिट्री को इतने सारी चीजें यूएस जो है वो क्या करता है, सप्लाई करता है, क्योंकि इंडिया जो है, है ना, सबसे ज्यादा डिफेंस इक्विपमेंट कहां से परचेस करती है, तो फ्रांस एंड यूएसए से, है ना। इंडिया जो है सबसे ज्यादा डिफेंस इक्विपमेंट कहां से परचेस करती है, फ्रांस एंड यूएसए से, फ्रांस प्लस यूएसए से, ठीक है। Challenges faced during the Modi Biden era. अब मोदी बाइडेन एरा एरा के दौरान कौन से वो चैलेंजेस थे, है ना, जो फेस किए गए। पहला, India's increasing import of oil and deep military dependency on the respective stakes at play regarding the war in Ukraine, ठीक है। Differing views on the meaning of rights and the effect of an Indian intelligence led operation on American soil. तो यहाँ पे भैया हमारी डिपेंडेंसी कितनी, किसके ऊपर, हम ऑयल किससे खरीद रहे हैं, कच्चा तेल क्रूड ऑयल खरीद रहे हैं हम रशिया से, है ना, तो इससे भी यूएसए नाराज है। However, these challenges have left the strategic design for deeper partnership between two countries largely untouched. The deeper partnership between the two countries are expected to be sustained as the 47th American president is elected later this year, है ना। यूएस में प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होने वाले, ठीक है। साथ ही साथ आप देखोगे कि यूएसए के अंदर हमारे कुछ ऑपरेशंस हुए थे, इसकी वजह से भी हमारे रिश्ते जो हैं वो थोड़े से डाउन डाउन साइड में चले गए थे। साथ ही साथ हमारी जो डिपेंडेंसी है, है ना, रशियन ऑयल के ऊपर, क्रूड ऑयल के ऊपर, नेचुरल गैस के ऊपर, ये भी जो है एक चैलेंज है जो कि इंडिया एंड यूएसए की रिलेशनशिप को थोड़ा सा वीक कर सकता है, ठीक है। आगे the agenda for the Indian PM recent visit to US. अब प्रेजेंट जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूएस जा रहे हैं, तो एजेंडा क्या है बच्चा, कौन से वो एरियाज है, कौन से क्या मोटिव है। पहला, बोस्टिंग बायलैटरल टाइज, दोनों देशों के बीच में बायलैटरल टाइज को इनहांस करना। The two leaders discussed ways to deepen cooperation across various sectors, highlighting that both nations now enjoy a comprehensive global strategic partnership. तो यहाँ पे देखिए आ, सबसे इंपॉर्टेंट मुद्दा तो यही है, बायलैटरल टाइज को इनहांस करना है। लेट्स से कुछ एरियाज है जहां पे कॉपरेट करके काम करेंगे, जैसे प्राइवेट सेक्टर, जैसे हमारी स्पेस सेक्टर हो गया, हमारा जो ट्रेड हो गया, इन सबको बढ़ावा देना है। Expanding India's global role. President Biden praised India's leadership on the world stage, highlighting India's role during the G20 presidency in strengthening the Quad, reinforcing the need for a free, open and prosperous Indo-Pacific, etc. तो यहाँ पे साथ ही साथ देखो, प्रेसिडेंट जो बाइडन ने है ना प्रेस किया है इंडिया के बहुत सारे स्टेप्स को, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के लीडरशिप को, इंडिया का इन्वॉल्वमेंट इन्वॉल्वमेंट क्वाड के अंदर, इंडिया ने कैसे बहुत अच्छे तरीके से जी ट्वेंटी समिट को ऑर्गेनाइज किया 2023 में, अब ये जी ट्वेंटी वन बन चुके चुका है। हालांकि स्पेस टू सेमीकंडक्टर्स, देखो स्पेस के सेक्टर में भी हम कोलैबोरेट कर रहे हैं, साथ ही साथ सेमीकंडक्टर्स के सेक्टर में भी कोलैबोरेट कर रहे हैं हमारी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के लिए। Both leaders committed to enhance regular engagement to improve the momentum of collaboration in fields such as space, AI, quantum, biotechnology, etc. They hailed plans for a semiconductor fabrication plant which will support national security and next generation telecommunication. तो यहाँ पे देखो स्पेस के सेक्टर्स में, सेमीकंडक्टर्स के सेक्टर में भी हम लोग कोलैबोरेट कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सेक्टर में। Impetus to defense ties. President Biden welcomed the progress in India's procurement of 31 General Atomics MQ-9B remotely piloted aircraft, which will enhance India's intelligence, surveillance and recon, uh, reconnaissance capability. तो यहाँ पे देखो हम क्या खरीद रहे हैं, हम खरीद रहे हैं भैया रिमोट पायलट एयरक्राफ्ट खरीद रहे हैं। किससे? यूएसए से, जिससे कि हमारी नेवी, आर्मी और एयरफोर्स स्ट्रांग होने वाली है। Biden also highlighted India's decision to simplify its tax structure on maintenance, repair and overhaul services, calling it a significant step for building a robust aviation ecosystem. तो यहाँ पे एविएशन इकोसिस्टम को बेहतर बनाने के लिए टैक्सेस को सिंप्लीफाई किया गया है, ये बात भी जो बाइडन जी का कहना। Clean Energy Initiative, the White House announced that initial effort aimed to unlock 1 billion US dollar of multilateral financing to support project across the clean energy value chain. So यहाँ पे यूएसए जो है इंडिया के अंदर एक बिलियन यूएस डॉलर्स का इन्वेस्ट करेगी, किसके लिए? तो रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी के प्रोजेक्ट्स के लिए। Promoting global health and development, the two leaders celebrated new US-India drug policy framework designed to combat the illicit production and trafficking of synthetic drugs. तो जो ड्रग्स की ट्रैफिकिंग हो रही है, है ना, नारकोटिक ड्रग्स की जो ट्रैफिकिंग हो रही है उसको रोकने के लिए दोनों देश कोलैबोरेट कर रहे हैं। They also applauded the inaugural US-India Cancer Dialogue as tackling cancer requires collaboration and innovation. देखो इंडियन यूएसए जो है कैंसर को काउंटर बैलेंस करने के लिए, मिटिगेट करने के लिए भी साथ में काम कर रहे हैं। Both sides highlighted enhanced cooperation in agriculture, committing to improve productivity and share best practices. तो यहाँ पे सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की बात हो रही है एंड एग्रीकल्चर के सेक्टर में दोनों देश मिलकर कोलैबोरेट करके काम भी कर रहे हैं।
तो ये था हमारा आज का पहला इंपॉर्टेंट न्यूज, जहां पे हमने क्या डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया इंडिया एंड यूएसए के बीच में बायलैटरल टाइज कैसे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिन के दौरे पे हैं, जहां पे वो यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडेन से भी मिलेंगे एंड साथ ही साथ क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग की मीटिंग के अंदर भी पार्टिसिपेट करने वाले हैं, ठीक है। अगला है हमारा spike in India trade deficit. Trade, trade deficit क्या होता है, बात को समझना है ना। ट्रेड डेफिसिट क्या होता है, मैंने आपको बताया ट्रेड डेफिसिट होता है बच्चा जब हमारी, हमारा जब हमारा भैया इंपोर्ट, हमारा import is more than export, when import is more than export, इसी को हम क्या कहते हैं, ट्रेड डेफिसिट कहते हैं। इफ इंपोर्ट जो ज्यादा होगा, if import is less than export, या मैं कहूं एक्सपोर्ट अगर ज्यादा होगा तो ये क्या हो जाएगा, ट्रेड सरप्लस, है ना। ये होता है ट्रेड डेफिसिट और ये हो जाएगा ट्रेड सरप्लस। एक बात बताओ मुझे, एक बात बताइए भैया, लेट्स से मैं और आप व्यापार करते हैं, आप भी एक कंट्री हो, मैं भी एक कंट्री है, हम दोनों एक दूसरे के साथ ट्रेड करते हैं। आपने मुझे दस रुपए का माल बेचा, मैंने आपको पांच रुपए का माल बेचा, तो फायदे में कौन रहा? ऑब्वियसली आप, आपके लिए पांच रुपया ट्रेड सरप्लस हो गया, मेरे लिए पांच रुपया ट्रेड डेफिसिट हो गया। तो फायदा तो भैया दस ज्यादा का माल बेचने में है, है ना। आप मुझे सौ का माल बेचो, मैं तुम्हें एक सौ बीस का माल बेचूंगा, तो मैं बीस रुपए जो है वो ट्रेड सरप्लस में हो जाऊंगा, आप बीस रुपए ट्रेड डेफिसिट में हो जाओगे। तो हमेशा माल ज्यादा बेचो, यानी कि ट्रेड सरप्लस ज्यादा फायदेमंद होता है। तो इस इंडिया का जो ट्रेड डेफिसिट है वो लगातार बढ़ता जा रहा है, है ना। एक रिपोर्ट में कहा गया था कि इंडिया के जो टॉप टेन ट्रेडिंग पार्टनर्स हैं, मतलब टॉप टेन कंट्रीज जिसके साथ इंडिया ट्रेड करती है, उसमें से आठ के साथ हमारा ट्रेड डेफिसिट चल रहा है, ट्रेड डेफिसिट चल रहा है। और ट्रेड डेफिसिट का सबसे इंपॉर्टेंट रोल क्या है अभी, सबसे इंपॉर्टेंट कारण क्या है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का बूस्ट ना होना। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है भैया, माल बनेगा तभी तो आप माल बेचोगे, है ना। तो हमें मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को बूस्ट करने की जरूरत है। हमारा सर्विस सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर तो बहुत अच्छा कंट्रीब्यूट कर रहा है हमारी जीडीपी में, बट मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को आगे बढ़ाने की जरूरत है। अब समझते हैं न्यूज को। After a strong start to goods export in the first quarter of 24-25, momentum slowed with export value dropping 1.5% in July and further contracting by 9.3% in August, reaching an 8-month low. आप देखोगे पहले तो इनिशियली हमने पहले क्वार्टर ऑफ 24-25 में हमने ट्रेड में अच्छा काम किया, ट्रेड एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट हमने काफी ज्यादा किया, बट अब फिर से भैया हम पिछले नौ महीने में सबसे कम, है ना, के सिचुएशन में पहुंच गए। Meanwhile, imports hit a record 64.4 billion in August, leading to a merchandise trade deficit of 29.7 billion, the second highest after October 2023, recorded 29.9 billion, है ना। तो आप देखोगे कि जो सिर्फ अगस्त महीने में, अगस्त महीने में जो इंपोर्ट हमने किया है उसकी वैल्यू कितनी है, इंपोर्ट हमने किया उसकी वैल्यू कितनी है बच्चा, 64.4 बिलियन, ठीक है। और हम कितने ट्रेड डेफिसिट में है बच्चा, इतने ट्रेड डेफिसिट में है, है ना, इतने ट्रेड डेफिसिट में है, ठीक है।
Reason behind the triggering of the triggering of the wider trade deficit. अब कौन से वो रीजन है जिसकी वजह से ट्रेड डेफिसिट हो रहा है? Export contraction amid rising import. In July and August 24, India's export saw a decline with 1.5% drop in July and sharper 9.3% fall in August. So July में 1.5% का एक्सपोर्ट कम हुआ एंड अगस्त में 9.3% का एक्सपोर्ट कम हुआ है, ठीक है। Despite this, import grew by 7.5% in July and 3.3% in August, pushing the trade deficit to a 9-month high of 23.5 billion in July and widening it by 6.2 billion in August. तो आप देखोगे क्योंकि एक्सपोर्ट कम हुआ है, एक्सपोर्ट कम हुआ है, इंपोर्ट हमने लगातार किया है, तो ट्रेड डेफिसिट हो गया। Sectoral performance and key import export declines. While a majority of India's top export segment showed growth, major sectors like petroleum, gems and jewelry significantly uh, drop. देखो बहुत सारा माल हम बेचते हैं, इसमें से बाकी सेक्टर्स ने तो अच्छा परफॉर्म किया, मर्चेंडाइज ने अच्छा परफॉर्म किया, बट हमारी जो, जो पेट्रोलियम, जेम्स और ज्वेलरी है, है ना, ये जो सेक्टर जो है ये कम एक्सपोर्ट कर पा रहा है, जिसकी वजह से ट्रेड डेफिसिट देखने को मिल रहा है। Oil export plunged 22.2% in July and 37.6% in August, while jewelry export fell by over 20% in both months, है ना। तो आप देखोगे ऑयल एक्सपोर्ट, हम लोग कच्चा तेल खरीदते हैं, उसके बाद जामनगर सबसे बड़ी रिफाइनरी, यहाँ पे हम उसे फिनिश्ड ऑयल बनाते हैं और उसके बाद हम एक्सपोर्ट करते हैं। तो यहाँ पे आप देखा गया है कि जो हमारी ऑयल एक्सपोर्ट है वो कम हुआ है, साथ ही साथ जो हमारा ज्वेलरी मार्केट है ये दोनों महीने में, तब जुलाई एंड अगस्त दोनों में 20% से घटा है। Growth also showed in key sectors like pharmaceutical, electronics and materials like steel and iron ore, especially due to the slowdown in China's economy. और चाइना की इकोनॉमी स्लो डाउन होने से हमें काफी फायदा पहुंचा है, और इसीलिए इंजीनियरिंग हो गया, इसीलिए फार्मास्यूटिकल्स हो गया, इन एरियाज में हमने अच्छा परफॉर्म किया है। Oil import bill and trade deficit dynamics. In August, the drop in oil prices, ठीक है, छह डॉलर पर पर barrel led to a 30% decline in India's oil import bill, reducing it to 11 billion, the lowest in 3 years, है ना। तो हमारा क्या ऑयल का प्राइस कम हुआ, ऑयल के प्राइस कम हुए तो भैया हमें पैसा कम देना पड़ा, ठीक है, अगस्त के महीने में। Despite this, the widening trade deficit was largely driven by shrinking gems and jewelry export with some contribution from miscellaneous products and electronics. तो आप देखोगे ऑयल के दाम घटने से, है ऑयल का दाम घटा, एक्सपोर्ट तो हमने उतना ही किया, बट फिर भी हम प्रॉफिट नहीं बना पाए, ट्रेड डेफिसिट ही रहा, ट्रेड सरप्लस नहीं हो पाया। Gold import surge, India's gold import surged to record 10.1 billion in August, more than double the July figure in sharp contrast to the 10.7% drop in July. तो आप देखो कि इतने बिलियन का गोल्ड इंपोर्ट हुआ है, ठीक है। This was due to a reduction gold import duties from 15% to 6% in the budget, rising gold prices and festive season stockpiling by domestic jewelry players. तो भैया फेस्टिव सीजन आने वाला है तो ज्वेलरीज की डिमांड हो रही है, ठीक है। उसके बाद हमने काफी ज्यादा गोल्ड इंपोर्ट किया, इस वजह से भी क्योंकि सरकार ने बजट में इंपोर्ट ड्यूटीज को क्या किया था, 15% से 6% कर दिया था। Economists expect that impact of this duty cuts to continue affecting the import bill in the coming months, ठीक है।
अब risk associated with wider trade deficit, अब जब ज्यादा ट्रेड डेफिसिट होता है, ठीक है, तो होता क्या है, कौन से वो रिस्क होते हैं? No significant economic risk amid trade deficit. Despite the growing trade deficit, experts emphasize that India's high growth rate means its demand for a global product will naturally outpace global demand for its export. They asserted that the trade deficit is not a concern for a developing fast growing economy as long as there are no foreign exchange issues, है ना। तो जब तक foreign exchange issues नहीं है, जब तक हमारे पास, अ, भंडार है, है ना, फॉरेन एक्सचेंज, फॉरेन के भंडार है, करेंसी भंडार है, तब तक एज सच कोई भी इशू नहीं होने वाला है, ऐसा इकोनॉमिस्ट का कहना है। Strong foreign capital inflow and forex reserve. India's foreign capital inflow have remained positive in recent months, and as of August 2, 2024, the country's foreign exchange reserve reached a record of इतना, इतना बिलियन हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज का क्या है भैया, भंडार है। The finance ministry estimate this is enough to cover 11.6 months of import, though this may slightly decrease, decrease if imports remain above 60 billion. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि इतने हमारे पास फॉरेन एक्सचेंज है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है, जिससे कि हम साढ़े ग्यारह महीने तक, अ, कंट्रीज से इंपोर्ट कर सकते हैं। Services expo, uh, exports provide stability. India's services export, which have grown by 10% from April to August 2024, over some sta-, stability and provide an additional buffer against the widening trade deficit, contributing positively to the economy. तो हमारा जो सर्विस सेक्टर है ये काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, है ना। देखोगे जुलाई से लेकर अप्रैल से लेकर अगस्त के महीने तक, है ना, ये 10% से एनहांस हुआ है, जिसकी वजह से ट्रेड डेफिसिट जो है वो जो, जो कि बहुत ज्यादा हो जाता वो कम ही रहा है। Foreign trade in goods, global trade outlook for 24, tepid demand in developed markets. While global trade is expected to grow faster in 24 than in 23, demand remains weak in most developed markets. तो कहा जा रहा है कि भैया जो ग्लोबल ट्रेड है, है ना, 2023 से हालांकि ये बेटर परफॉर्म करेगा, है ना, बेटर डिमांड आने वाली है ग्लोबल, ग्लोबल मार्केट से, है ना। Geopolitical risk, ongoing conflict and the upcoming US election coupled with tariff hikes on Chinese goods create a challenging environment for India and other players. तो यहाँ पे देखो, आ, जो, जो जियोपॉलिटिकल रिस्क टेंशन चल रहे हैं, जैसे, आ, इजराइल वॉर चल रहा है, यूक्रेन रशिया वॉर चल रहा है, है ना, चाइना का इन्फ्लुएंस, है ना, इस वजह से भी ये क्या होने वाला है, इस वजह से जो ग्लोबल ट्रेड है वो इंपैक्ट हो सकता है। Impact of US China trade tension. As China domestic economy falters and US tariff on Chinese goods rise, China may shift its focus to non-US market, dumping products at low prices. तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि क्योंकि चाइना एंड, uh, यूएस के बीच में रिलेशनशिप जो है वो अब खराब होते जा रहे हैं, है ना, यूएसए ने चाइना के ऊपर यहाँ पे हाई टैरिफ जो है वो इंपोज किया है, तो अब चाइना जो है वो यूएसए से शिफ्ट करेगी। जैसे ही यूएसए से चाइना शिफ्ट करेगी तो इंडिया के लिए काफी अच्छा एक मार्केट बन जाएगा कि इंडिया जो है वो चाइना को टेक ओवर कर ले यूएस के, यूएस में ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से। This could negatively impact India, particularly as China's demand for import declines.
Oil prices and export concern, low global demand is, is expected to keep oil prices down, affecting India's hope for oil export. While lower oil prices benefit importers, it weakens India's oil export prospect with overall concern about global demand continuing to grow, है ना। तो ये सारी चीजें हैं। अब लॉन्ग टर्म चैलेंजेस क्या है भैया इंडिया के एक्सपोर्ट ग्रोथ में? India's goal to scale up services and goods export to 1 trillion each by 2030 faces significant hurdle. हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट क्या है बच्चा? हमारा टारगेट है 1 ट्रिलियन यूएस डॉलर, है ना, का हम एक्सपोर्ट करेंगे 2030 तक, ठीक है। Economic expert highlighted global economic slowdown, the rise of tariff and non tariff barriers and new trade policies such as EU carbon border adjustment mechanism and deforestation rules as major challenges. They noted that while short-term opportunity for export growth may rise, the long-term outlook will be difficult. तो ये हमारे मेजर चैलेंजेस होने वाले हैं, है ना, ट्रेड से रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये था हमारा आज का दो इंपॉर्टेंट न्यूज। आई होप भैया ये चीजें क्लियर हो गई होंगी। मिलते हैं कल Current Affairs के अपने अगले पड़ाव में, तब तक के लिए मैं शिवम सिंह अलविदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।